जैजनेंद्र मैं शीवांगी आत्मा चैनल पे पर सारी धार्मिक और समाजिक समाचार देख रहें सबी दर्शुकों का एक बार फिर से स्वागत करती हूं आई बढ़ते अपने धार्मिक और समाजिक समाचारों किया। तो को महरास साहिब जी के दर्शन हुए और महरास साहिब जी के मदुर्वानी से प्रभावित हो आनन्दित हुए। इस आत्मगद्दी पर नवश का महामंगल पाठ बड़े ही हर्शो उलास के साथ पूरे सकल जैन समाज के निततव में, हमारे एससा जैन ब्रादी रुपा मिस्तिगली के परदान श्री अशोग जी के निततव में, इस आत्मगद्दी पर सारा कारे करम सुब़े साड़े आट बज़े से लेके दस बज़े तक चलेगा, इस कारे करम में शमन संगिये परवर्तनी, गुद्नी महिया, श्री सुदा जी महराज, ठाना चोगदा यहाँ पर स्पेशल नव वर्ष के महामंगल पार्ट के लिए पदार रहे हैं। ठाने तीन द्वारा भक्तों को निरंतर धर्म के मार्ग पर ले जाया जा रहा है और प्रवश्नों की लड़िक निरंतर चारी है। आईए आभी जानी की महराज साहिप जी ने अज भक्तों को प्रवश्नों में क्या संदेश दिया। प्रवश्नों में आप भी एसेज जैन सभाचंडीगल रोज सेक्टर 49 में आकर महराज साहिप जी के दर्शनों प्रवश्न का लावले। वह सारी संसारिक बाधाओं को दूर कर जीवन का आनन्द माने। महराज साहिप जी का आगामी एक जन्वरी तक यही राजमा रहने का भाफ है। प्रिती ना तोड़ देना हिमत ना छोड़ देना। नुद्धाना से विकास की रिपोर्ट। जहां आए हुए भक्तों में खुशी की लहर तोड़ पड़ी। यहां महराज साहिप जी ने भक्तों को प्रवश्नों से निहाल किया। जहां भक्त भक्ती रस में डूबे नजर आए। आए आभेस भवेकारिकरम का हिस्सा बनिए। तेरे बिना गुर्वर सहार नहीं कोई रे तेरे बिना गुर्वर हामार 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 नहीं कोई रे तेरे ओरे नाव पुराने गहराने चले ओरे नाव पुवर्च बड़ बड़ भवरे है गहरा है पाने बड़ बड़ भवरे दुबन लगी नईया बचाय नहे कोई रहे दुबन लगी नईया बचाय नहे तेरे बिना गुर्वर हमार नहे कोई रहे तेरे बिना सरयम की सुककारी नौका में बैटो सरयम की सुककारी सरयम बिना गवसे तेराय नही कोई रहे सरयम बिना गवसे तेराय नही लुध्याना से विकास की रिपोर्ट एक नेजी चैनल पर चल रहे कोमेडी शो की दोरान पवित्र बाईवल की शब्द हालिलुया का अश्रील भाशा में प्रसिद आदाकारों भार्टी सिंग रवीना तंडन वफराखा ने मतलम निकाला जिसके कारण मसी भाईजारे की नाए आहत हुई और उनका रोश उभर कर बाहर आया जिसके जगद जगह जगहतिन की खिलाफ प्रदर्शन कहा रहे हैं उसी लड़ी के तहथ अम्रीशर्टर ज्रणुल में मोगा में उनके खिलाफ प्रदर्शन किया गया जुन्याला गुरु में प्रदर्शन कारियों ने सरकार पर तीनों के खिलाफ खारवाई ना करने के आरोप लगाए आई आपिस ने प्रदर्शन कारियों का क्या कुछ कहना रहा तोड़ के पेश किता है उस प्रती साड़ी सारी क्लिस्याद विछ बहुत गुसा है असी जोड़ पूरे जोश दे नाल ए प्रदेंशन कर रहे हैं ते होर भी पूरी तरह करांगे है साड़ी तो तरमजे हाले लुया दी जो भी बेद्बी होई है असी मांग दे है कि वह दोश्या नो गिर्फदार किता जावे तो उनना नू सजा दिती जावे क्योंकि साड़ी जेडा हाले लुया जेडा शबद है रहा ऊवो बहुत पवित्तर शबद है यस दी बेद्बी ह प्रमेशर की अरादना करें तो यह एक ऐसा शवद है जिसका अनुवाद भी नहीं किया गया पंजाबी में भी है इंग्लिश में भी है और हिंदी में इसका अनुवाद नहीं हुआ क्योंकि इसकी पुवितरता को बताता है यह इतना पुवितर वर्ड है जिसका अनुवाद तक नहीं हुआ और यह बाइबल में हमारी अरादना वर्शिप में महतंपुर्ण रूप से यूज होने वाला वर्ड है हम चाहते हैं कि सरकार से वो उचित कारवाई करें जिनोंने इसके खिलाफ अबदर भाषा प्रियोग की है तो हमारी यहीं गुजारिश है और आज फिर से हम यहां से निकल कर जाएंगे और ताकि सरकार हमारी अवाज को सुने वहीं दूसी तरफ इस संबंध में मोगा में भारी रोश तेखनी को मिला और इसाई समुदाय द्वारा मोगा के में चोक में रोश प्रदर्शन कर फराखान, रवीना टंडन और भारती सिंग का पुतला फुका गया इस मामले में जानकाली देते हुए मोगा की चर्च के एक पादरी ने बताया कि हालेलोया का मतलब परमेश्वर की सराहना करनी होती है लेकिन भारती सिंग, रवीना टंडन और फराखान की तरफ से इस शब्द को गलट धंक से पेश किया गया है जिसकार इसाई समुदाय के लोगों को ठेस पहुची है, उनकी भावराएं आहत हुई है साथ ही उन्हें जल्द से जल्द गिरफतार किये जाने की मांग भी की जा रही है खाला कि इन तीनों पर पंजाब की कई जीलों में पुलिस द्वारा धारा 491 के तहट मामला दर्श किया हुआ है और इन्होंने ट्वीट कर माफी भी मांगी है पर इनकी माफी मसी भाईचारे की तरफ से स्विकार न की गई तथा प्रदर्शन का इस सिलसला लगातार जारी है और सरकार तक भी उंगली उठाई जा रही है लगातार इनको सलाकों के पीछे डालने की मांग की जा रही है जाने अंजाने में की गई इस हरकत का अंजाम दिन बादिन बत से बत्तर होता नजर आ रहा है क्या ये प्रदर्शन इन्हें सलाकों के पीछे पहुचा कर थमेगा या आहत मसी भायचारे की माफी इन्हें मिलेगी ये तो आने वाला समय ही बताएगा तो नहीं पंजाब चे अम्र्वाचन नुग्ट शब्दा चारण कीता गया और गल्थ शब्दा चारण करने तो बाद जो फरा खाने एक या वी एदा मतलब बाईबल दे विच्चे शब्द ले आ गया और इदा मतलब एए तो वे खुदा तेरी तरीफ होवे प्रेजदा तो बाद पार्टी सिंग ने कहो जे शब्द कीते गए वी खुदा प्यार दास्दावा ते करें जागे पत्री पत्री जड़िया जैसी जावांगे प्यावदे पत्री नुकावांगे हैले ते अशारा करके लुए मतलब एड़ी गंदी ते शलील पाशा इशारेयां दे व अधैनी कि एचीजां जरीयां उननुह पता नहीं सी आपा सारे जान दे हैं कि जिदों भी अग्यवी मैं कह रहा है थी कि जिदों भी कोई चीज जा कोई शोइप एस कीता जांदा है ना वोदी पहलोगे पोड़ी श्क्रिप्ट लिख लिखी जांदी है वोदी अधी अडि गाला नहीं है इदा मतलब वो कले वो तेन दोशी नहीं होना दा जड़ा डिरेक्टर है जड़ा कमकोजर सी एस सारे लोग कठे ना मिलके एस सारा काम कीता और जिस तरह हुने पादरी साब ने तौनु दस्याभी क्योंकि में में जाक उड़ा रहे सी कि में हास्दे पैसी एक पुवित्र शब्द है एक पर फेर मैं दसना चोना एक हिब्रियों पाष्ट है जिन्हों असी इब्रामी पाषा किन देया है उदा शब्द है खालेलुया जेदा मतलब है पर मेश्चुती विडियाई हो भी अमरिसर से परम जिस सिंग की रिपोर्ट मोगा से संजीप अरोडा की रिपोर्ट जहां नवर्ष को लेकर पूरे देश भर में काफी उत्साप आया जा रहा है लोगों की तरफ से अलग-अलग प्लैंस बनाए जा रहे हैं और नए साल के स्वागत के लिए जोरो शोरो से त पूलो बैंग आ रहे हैं नवर्ष पर बोलते हुए डीचे भानु ने कहा हम पंजाब में पहले हैं जहां मैट्रिक्स लाइट है हमारे पास दिन और रात की एलेडी स्क्रीन है और सबसे बहतर साउंट और लाइट्स की स्थिति है साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि यहां वो क्या कुछ औरों से बहतर करने की कोशिश कर रहे हैं आए जानते हैं उसके बाद I am going to play music here we have a special package for all couples and we expecting a good party कि लोग आए हैं पार्टी करें मज़ा करके जाए हैं पर गुजाना में यह हमारा पहला वेंचर है जी अभी इसके रिस्पॉन्स के उपर है दन प्लान्स तो यह हैं कि इसको आगे करें जी और सिटीज में लेके जाए हमारे जो सिगन लुद्याना से गगन की रिपोर्ट बीती शाम महानगर के प्रसित वप्राशीन तलाम मंदिर में हर रविवार की तरह बीती रविवार भी भजन संधकाय जुन किया गया जहां भक्त भक्ती रसमें दूबे नजर आए और भजनों पर छुमते भी नजर आए आई हुए भक्तों ने भजन गाए वप्रभू की भक्ती में ली नजर आए और तो और अंत्मे भक्तों ने देश भक्ती के गाने भी गाए वह तलाम मंदिर में रौन के लगाए आए आप भी इस मनमोहक द्रिश्य का हिस्सा बनगे लुट्यान से जिस्विंदर के लिपोट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् पूरे पंजाब में शिग्र गोबिन सिंग जी के छोड़े साहिब जादू का शहीदी जोड मेला पूरी श्रधा भावना के साथ मनाया जा रहा है और जगा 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 लंगर भी लगाया जा रही है इसी करी के चलते जिला संगरूर के सीनर सेकंडरी स्कोर महिला में भी शहीदी जोड मेला साथ दिवस केमप लगा कर मनाया गया यहाँ केमप हल्थी यूध वेल्थी यूध के बैनर तले साथ दिन तक चला जिसमें करीब 60 विलेंटियर ने हिस्सा लिया हमाई टीम को जानकारी देते हुए प्रिंसिपल एकदीश को और प्रोग्राम अफसर परमिंदर कुमार लोंगोवाल और राजीश कुमार ने बताया कि यह कैम्प छोटे साहिप जादों की शहीदी को समर्पित लगाया गया है इस कैम्प में कई तरह के प्रोग्राम किये गए जैसे कि बेटी बचा और बेटी पढ़ाओ पर रैली सफाई मुहे पेड़ पौधि लगाना आदिशा मिल था ऐसा कम करके जाईए के साड़े पिंड़ दा साड़े इना बच्चियां दे मावाप दा नाम रोष्ण होवे असी ना तो कोई प्रेर ना लएए असी अपने स्पूल नो चड़दी कलावाले लेखे जाएगे किस तरह नजड़ा सहज होगा बच्चियां मैंनो मेरे इस केंप दे कौईडिनेटर पर मिंदर जी ता कारी रहे ने सारा कम उनना दे नाल नाल मैंनो मेरे पूरे स्टाफ तो एस पिंड़ दे सारे नगरनेवासियां तो कमेटी मेंबरां तो बच्चियां तो बहुत वदिय कोई मैसेज देना चौनियां के एस श्री हिदी गुरपुरव तो प्रेरना लेके सानू भी अपने देश कौम पेंड सारे नेले नेक कार्ज करन दा सदा युपराला कर दे रहना चाहिए जिंदगी हथी काम करन दी जेड़ी साठी हुन आदत हुन छुट दी जा रही है ओस किर्थ दा सब्याचार विकसत करन दे लई एक केम्पलों ने बहुत जुरूरी ने ते मैं एही संदेश बच्चे नों देना चौनियां के ओहो अपने हथी किर्थ करके अपनी जिंदगी नों वधिया काम जाब कर रहे सर सड़ा जेडा है सत रोजा केम्पल सी जब कुस्वामा बबाग दी सरप्रस्ती दे है वहम इसे बाजो जना दी एकाई है जडी साडी सिरकारी सीने सकेर स्कूल मेला दी कुलना दे वलंटियरां वल्लों जिडा डे एंड नाइट दा कैम्पल गाया गया सी तांके बद्यार थी जडी वलंटियर ने उना दे अंदर हथी किर्थ करन दी जडी कला कैली है ज़ा आदत पास सकी है तांके उनना अबदा कम करन दे विच कोई शर्म जा किज की ना सोटे शैप जादे हैं दिस शहादत नो समर्पत कीता सी ते हैल्दी यूथ ते वैल्दी यूथ दे बैंजर है ठालाया सी यह सड़ा नौजवान है जड़ा हो सेत मंद है ता इस ता मतलब है कि उस दे लवे ता अंदौलत अपने हापी आदे क्योंकि उस दे जवानी है जाता अरंबल जनी के समासेवा बल समर्पत करन दे लई उनननों इस गल्दी चेंगलाउन दे लई पसी जड़े साड़े वलंटियर सी लगपक सठ वलंटियर जी दे विच बोईस दे गर्ल्स कठे ते उननने स्टेक कीता बहु सारा कम प्रजेक्ट वर्क समाज के बराण्य संगरूर से जकतार बाबा की रिपोर्ट पूरे उत्तर भारत में इस समय सर्दी का कहर बढ़ रहा है वही सर्दी के कारण जहां आम जीवन अस्त व्यस्त है वही अगर हम बात करें मोगा की तो मोगा में भी सर्दी का असर पूरा चाया हुआ है वही यहां भी पिछले 20 दिनों से सूरस देवता के दर्शन नहीं हुए वही इस सर्दी और धुन के कारण सफर के रफ्तार भी दीमी होती नजर आ रही है जो सफर पहले करीब एक घंटे में तै किया जाता था अब उस सफर को तै करने में दो घंटे से जारा कसमें लग रहा है इस ठंड के कारण परिवेहन में काफी मुश्किले आ रही है जिससे वहां चालक काफी परिशान नजर आ रहे है उनका उनकी मुश्किलों को लेकर क्या कुछ कहना है आई आप भी सुनिए इतरए पर देहां है है याजिए लुट करूंच ना तरव ना पर रहे हैं लुटलों है ना नषे मेलओं या जानने याजिए ठंट बहुत जाद में सबस्क्ताइब मोगा से संजीव अरोडा की रिपोर्ट जहां मोगा में सर्दी से लोग बिहाल हैं वही इस कडाके की थन में नाभा में लोगों की चैरे खिले नजर आए इस कडाके की थन में लंबे इंतजार के बाद सूरे देवता के दर्शन हुए जिस कारण इन्होंने कही न कहीं थोड़ी राहत महसूस की सांती तुपतों बिना फासल हो नहीं सकती के कुद्रत एदा अपानू हात्रा दा नंद मानना चाहिए ठंड बिल्कुल जैदा सीगी अज उस चीज़ दा रहत में लिया लोकानू आवाजाई वदी है तो उन्दकर के थोड़ा जा आवाजाई फरक पेंदा है क्योंकि ट्र देखो टेंपरेचर पंजाब जो पिछले कहीं दाक्यां दा टेंपरेचर कटेया इस वार सूर्ज ने दार्शन दित्ते ने जी प्रमातमादा लख लख शुकर है क्योंकि पिछले दिनी बहुत पारी ठंड दे नाड जिड़े पसूसी के वी बिचारे मर रहे सी ते कसान न नाबस सुक्षयां सिंग की रिपोर्ट विश्व भर में श्री गुरु नानक देव जी के 550 वे प्रकाश पर्फ को उत्सा पूर्वक मनाया गया और इस पावन पर्फ के उपलक्ष में धार्मिक समागम करवाए गए उसी लड़ी के तहद का ओहरपुर में गुर्द्वार प्रबंध कमीटी और इलाका निवासियों के सहयोग से ग्यानी केवल सिंग की अगवाई में एक महान गुर्मत समागम करवाया गया इस समागम के दोरान भाई जसवीर सिंग जी तांडा वाले मीरी पीरी खाल साज़त था यमना नगर वाले और ग्यानी रंजीर सिंग के डाडी चत्थों ने संगतों को गुर्बानी से मनोहर किर्तन के राही ने हाल किया इस धार्मिक समागम के दोरान यहां प्रबंधकिय की तरफ से धार्मिक साहित की पुस्तके मुफ्त में वित्रित की गई वही वेक्स हॉस्पिटल तांडा की तरफ से डॉक्टर लवप्रित पावला की अगवाय में डॉक्टरों की टीम की तरफ से मुफ्त मेडिकल कैम्प भी लगाया गया जहां जुरत मंदों का मुफ्त में चेक अप किया गया और उनके लिए दवाईयां भी उपलप्त करवाई गई पाहे गुजी की पते मैं ग्याने केव सेंग ओड़ पुर्तों आप जी दिरूरू हो रहा हां सुमू ओड़ पुर्दी संगत अते प्रवंद कमिटी दे साजोग सदकां जो वसी पांसो प्यास साला घुरूनानक दा प्रकाश्च सव मनारे सां तो दसंबर बीसो ठारा तु लेके उनत्ती दसंबर बीसो उन्नी तक सारी संगत ने रालमिन के साही पाठ अक वंजा दे पुपाई हाना ते उस्तों प्रांकत कीतन दर्वार रख्या ग्यासी ते जस्वेच पाई जसवीर सेंग पाई सुलखण सेंग पाई रणजी सेंग रोपड़ वाले टाड़ी जथा अते मीरी पीरी दा खाल सा जथा जनाने कीर्दन करके सांटानू निहाल किता ते गुरू दियां खुश्यां प्राव्द कितियां आश की समाचार बस यहीं तक मैं शिवांगी कल फिर हाजिर होंगी कुछ ने धार्मिक और समाजिक समाचारों के साथ तब तक आप बने रहें आत्मा चैनल के साथ जैचनी कर दाद कर दो समाचारों के साथ जैचनी